मा नाक नहीं खिंचेंगे आप में रखेंगे नहीं विवाह के हर सीद की तरह इसके निर्धारन के पीछे भी एक कारण था प्रभू जब वरवदू के माता पिता जमाई के चरंड होते थे तो जमाई के मन में एहंकार आ जाता था और उसे लगने लगता था कि वही सब कुछ है, कोई और कुछ नहीं तभी वदू की मा उसकी नाक खिचकर उसको फिर से जुकना सिखाती थी पर आपके भीतर आपके भीतर तो सभी गुण है प्रभू और फिर भी एहंकार तो क्या कोई भी दुर्गुण तनेक भी नहीं है इसलिए आपके साथ ये रीती करने की आवशक्ता ही नहीं है कि आये प्रभू कि अधारियों कि सारी वारातियों के पैर अवश्य पक्खार्णा कि अरुन वे तो बारातियों के समक्षी होगा कि तुव है कहां अरुन कि अरुन कि अरोड़? अरुन मैं कब से तुमसे बिन्दी की प्रतिक्षा कर जई थी तुम्हें एक शेंट देखने के लिए कब से व्याकुल थी इनके तो पाओं ही नहीं है फिर पाओं कैसे दोई कि अपने कर्मों के फल भूल गे विन्दा सोचा है क्या कईगी अरुन से जिस पुत्र का पूरा जीवन तुने नश्ट कर दिया कैसे करीगे उसका सामना अब तो ऐसी मान निकली जिनों ने अपने ही पुत्र पर आज़ा प्रहार किया गरुन, थनीक्सोन पोत्र यह क्या किया अपने एर्शा के वश में अपने ही पुत्र को विकलाओ बना दिया इस महापाप के लिए मापको कभी शिमा नहीं तरूगा असरक शाम पो और मसर जैसे दोशों ने आप और आपकी बहन दोना की पुत्र हर लेए और मुझसे चीलिया मेरा गोरव और मेरा अपक्राव कुछ क्षण के लिए मुझे अंके लिए रहने पे करूँ जाओ या असे अरॉन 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 कर दो कर दो कर दो आल आल मेरे कारण आपका आपका पुरत जीवन बेर्थ हो गया मार्थ मेरे श्राप ने आपको दास्ता के नर्प में धकेल दिया तो अपने आपको अभी शबह नहीं कर पाऊंगा नहीं चुट तेरा श्राप पूरी परा से उचे था मेरे कारण तुस्त सदय में के लिए अर्थ विक्सित रह गया यदि मैंने धैर रखा होता था तुस्त तुस्त सत्य तो ये है तेरे जन्द के बाद से हरक्षण मुझे लगता है कि तौस्ता का ने जीवन मेरा दर्ड है पर माज तक अपने आपको कभी शमा नहीं कर पाया हुआ हर पल्प हर शण यही अनुभव करता हूँ कि क्यों मैंने अपने क्रोध पर नियंत्रन नहीं रखा कि उस दिन माप को श्राप ना देता तो तो आज आपकर जीवन जीती जानती द्रास्ती ना बना होता हुआ हाँ माज आपको अपने हाथ में यह कठा करकर पी जाती थी नमा तो मुझे ऐसा लगता था जैसे जैसे आपने मुझे शमा कर दिया हूँ आप इसा लगता था जैसे जीवन में और कुछ भी नहीं चाहिए मुझे कुछ भी लेए माँ आप जानती हैं मेरे जन लेने से लेकर आज तक मैंने आपको और आपके पेम को केवल अपनी कल्पनाओं में यह अनुभग किया है आज अपने उन सभी अनुभगों को उनको जीना चाहता हूँ माँ मैं चाहता हूँ कि कि जिस तरह आप गरोड के सर पर हाथ रख तर उसे आशिरवाद देती हैं मुझे भी लीजिए जिस तरह अपने हाथों से उसे भोजन करवाती हैं मुझे भी करवाईए इतने वर्षों तक आपके प्रेम से बंचित रहा हूँ माँ प्रसे एक बार एक बार आपके आशिरवाद को छूना चाहता हूँ गर्षों प्रसे पर पजानता है गर्व है मुझे तुछ पर अपनी शारिरे कमी को तुने अपने उठान के मार्ग में अवरोद नहीं बनने दिया जो तेरे दुर बनता थी उसे ही अपने शक्ती बना लिया तुने मैंने जो भी सिखा है सब आपसे सिखा है माँ सब कुछ कवा दिया था आपने अपना कि उसके बाद भी आपने कभी अपनी मर्यादा अपने आत्म सम्मान के साथ समझोता नहीं कि सब आपसे सिखार मेरे सब आपसे सिखार मेरे सथे कहते हैं सब मा को सबसे अधीक प्रेम अपने पहले पुत्र सही होता है लेगा अपना रून भीया आपके मिलते ही माँ मुझे भून के प्रभु विष्ण ने तुम्हें यहां जिस मन तव्य से भीजा था वो पूर्ण हो तुम्हें अरुन से मिला ते हैं मा बेटे के मन में जो पूच था उसका निवारं किया प्रभु ने सही समय आने पर भगवान सदा अपने भक्तों की इच्छब पूरी करते हैं एक बार फिर विद्दा और उसके पुत्रों ने मेरी यूचना भी भल करती मैं स्वायम भस हो जाओंगा अगर आप सब को छल से मंथन नहीं करने दूँगा तुम्हें आभास है तुम किसे धमकी दे रहे हो महराज की खौप से केवल तुम दोनों का ही विनाश नहीं अभी तो तुम्हारे परिवाद और संतान भी सदेव के लिए दुरभाग्य के अंधेरों में खो जाएंगे अभी भी समय है मुर्खो अपने ये तने हुए शीष चुका कर महराज के आदेश का पालन करो और हमें चुप चाप मन्थन करने दो मामा श्री तो आ गए किन तु मामी श्री कहा है कर दो लेक्षन उसे अब बहुत प्रतिक्षा नहीं हो रहे है शीग्र आई आपको देखने के लिए मेरा मन और आतिक होता जा रहा है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो इस शान की प्रतिक्षा मैं कब से कर रहा था जब आप सदा के लिए मेरी हो जाने के लिए मेरी और आईना हम कब से इस शण की प्रतिक्षा कर रहे थे जब आता लक्ष्मी और प्रभु विश्रों का मिलन हो जाएं यह हमारा परमसा भाग्य है कि हम इस दिव्य मिलन के साक्षी बनें रिडेता यह प्रतिक्षा नारायन लक्ष्मी नारायन नारायन लक्ष्मी नारायन नारायन लक्ष्मी नारायन झाल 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 झा कर सकते हैं आपको भी सत्य का आवास होई गया महाराज कर सकते हैं और झाथ खाएंगे अंधाना है। ही अजार इंट इंटार। खुर्णार आरी यंठी dependent है रख्यों आरी यंठी रख्यों आरा आरी रख्यों आरी लजैरा अही मлож姓 पर्दम रख्यों में है आरी प्लाईह म स्भी मेन नहही ढैर ही रस्दिया जारी हा स्थ्दिया कुष भिश commence भाल खाल छक जाओ जारे सरेवी तास्वी दो बेस्वादे बारा माप, हम दोनों परेंपिता विष्णु और शिवजी का आशिरवाद प्राफ्त करने के लिए तपस्या करने चाहा रहे हैं हम भक्ति की शक्ति प्राफ्त करना चाहते हैं आप भी यही चाहती थी ना के हम शक्ति शाली बने जहां जाना चाहते हो जाओ, जहां जाओ, सुखी रहना प्रणाम मा मा तुम सुखी हो ना आपके आशिरवाद से परहम प्रभो के चरनों में स्थान पालिया मैं इसे अधिक सुखर क्या हो सकता है मेरे लिए? विंदामा? अनन्त? अनन्त? सदया सुखी रह, यशास्वी हो जानते हूं, जब से गरूर तुम्हारे बारे में बताया है तब से तुम्हें देखने के इच्छा थी आना है मेरे भी बहुत इच्छा थी आपके दर्शन करने की माँ मैं बले ही गर से दूर चला गया पर आपका विचार मेरे मन में सदैव रहता है इतने वर्शों के बाद तुम्हारा पुत्र तुमसे मिला है, कद्रूर पर तुमसे अधिक विंता से बाते कर रहा है आप सब कृपया अपना अपना स्थान ग्रहन कर ले अब विवा संसकार आरंभ होने वाला आख्या दीचे मा माँ, विवा को संसकार क्यों माना जाता है? क्योंकि विवा कोई शाररिक या सामाजिक अनुभन मात्र नहीं है आध्यात्मिक साधना का माध्यम भी है दो आत्माओं का पवित्र योग है विवा जब दो प्राणी विवा का संकल्प लेते हैं वो अपने अलग-अलग अस्तित्मों को समाप्त कर एक सम्मिलित इकाई का निर्मान करते हैं ताकि वो दोनों जीवन और समाज के प्रती अपने कर्तव्य को दो गोणी निष्ठा के साथ लिभा सके अपने अपने पक्ष के साथ साथ कुलों का उधार करते हुए अपनी अगली पिढ़ी को जन देकर संसार के चक्र को आगे बढ़ा सके विवाह वो बंधन है गरूर जिसमें बंद कर हम अपने माता पिता के इरिंड को आंशिक रूप से चुका पाते हैं हम यह मंथा नहीं कर सकते हैं परन्तु महाराज अम्रित वो आपको सत्य का अभास होई गया महाराज कुर्देव आप हाँ मैं मैं जानता था कि आप तो देवताओं के साहिता के बिना तम्रित प्रात नहीं होगा फिर भी मैंने आपको प्रियास के लिए प्रोप साहित किया मुझे पता था माराज कि आप इस कारिय में ऐसा फल होंगे तभी आपको समझ में आयेगा कि आपके वास्त्विक शत्रू देवता नहीं बलकि विष्णू है जब देवता संधी का प्रस्तावले कराये थे तभी मैं समझ गया थे ये विष्णू के अगले अवतार के प्रकट होने का समय है और ऐसा होना असुरों के लिए संकट का कारण बनेगा इसलिए मैं प्रस्मशन से मन्थभन के विचार के ही विरुद्ध्वाद किन्तों आपने मेरा सुजाव नहीं माई और विष्णू के कच्छपवतार के प्रकट होने में साइत अकर भी और इसी मुर्पता के काराण लक्ष्मी शीव सागर से वापस लौटा है संसार में शीविड से लौटा है आप सभी असुरों के कारण देवता अपनी शक्तियां उन्हें अप्राप करने में सफल हुए अगनिदेव आरंब कीजिए जो आग्या प्रामधेव ओम इंद्राया स्वाहा ओम सो माया स्वाहा इदम सो माया नमं इत्याज्य भागों ओम भुवस्वाहा और अब विश्णू और लक्षमी दोनों देवताओं के साथ हैं इसलिए देवता इस मन्थन के कारिये को भी पूर्ण करेंगे और उन्हें अम्रत भी प्राप्त होगा फिर शाय ये मन्थन असरों के साथ पूरा हो या उनके पिनाए अब कन्यादान होगा समुद्र देव, महारानी अब आप वधू का हाथ अपने हाथ में ले और उसे वर के हाथ में रख दे कन्यादान का आर्थ होता है पिता द्वारा कन्या का सारा दाय वर के हाथों में सौब देना और उस पर अपना अधिकार सदा के लिए त्याग कर देना कन्यादान के बाद वधू पूरी तरह से वर्की हो जाती है मैं भी सबेख आपका ही रहा हूँ ओम स्वस्तिना इंद्रो प्रिधाशवाद स्वस्तिना पूशा विश्व वेदा स्वस्तिना ताक्षरियो वारिष्टनेमि स्वस्तिनो रिहस्व पते राधादू शान्ति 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 देवी सरस्वती देवी पार्वती अब आप दोनों वर और वधू के बीच गठ बंधन करें इस गठ बंधन में रखे जाने वाली हर वर्स्तू का एक विशेश अर्थ और महत्व हैं मुद्रा का अर्थ है धन पर पती और पत्नी का समान अधिकार होगा पुष्प सदैव हस्ते और हुस्कुराते रहने का प्रतीक है हल्दी निरोगी जीवन की प्रतीक होती है एक रहस्ती सुचारू रूप से तभी चल सकती है जब पती-पत्नी दोनों पूरी तरह से स्वस्थ और निरोगी हों और फिर मेरी प्रिये दूर्वा घास भी डाली जाती है जो कभी ना मुर्जाने वाले प्रेम की प्रतीक है जानते हैं अरुन गरुड दूर्वा कितनी भी क्यों न सूख जाए उसे भूमी पर डाला जाए तो वो फिर से उप जाती है इसलिए दूर्वा ये संदेश देती है कि यदि कभी क्रोज और रुष्टता की कारण दामपत्य जीवन का पौधा सूखने लगे तो उसे प्रेम की भूमी में बो करके फिर से हरा भरा बना लेना चाहिए देवी सरस्वती ने अभी अभी गडबंदन में अक्षट आला है अक्षट अन की संपन्ता का प्रतीक होता है पुत्रों और इतनी संपन्ता तो होनी ही चाहिए कि परिवार के साथ साथ समाज की भी भूग मिट जाए जाए अब तो आप सदा के लिए मेरे प्रेम के बंधन में बंदेंगे इस प्रेम बंधन में बंद कर मुझे संसार के सारे सप्प्राप्थ हो गए प्रभू आप से सदैब मेरा नाम लेने से पहले आपका नाम करा जाएगा अरिवाण ये विवा संसकार कितना रूचिकर है इसके हर छोटी बड़ी रीती के पिछे कितने संदेश, कितने विचार छिपे हुए है बातों बातों में चूक मत जाना करो अभी विवाण की सबसे महत्वपूर्ण रीती आरंब होने वाली है अब आप दोनों अपनी अपनी प्रतिज्याएं ले आज से अपनी धर्मपत्नी को अर्धांगनी घोशित करते हुए मैं इनके साथ अपने व्यक्तित्व को मिलाते हुए एक नए जीवन की स्रिष्टी करता हुए अपने तन की अंगों की भांती है मैं अपनी अर्धांगनी की भी रक्षा करूँगा अपनी जीवन को पती की साथ संयुक्त करके में एक नए जीवन की स्रिष्टी करूँगी इसके पस्चार सत्य अर्ध में मैं आपकी अर्धांगनी बन कर रहूँगी मैं पूरी प्रसन्नता से अपनी पत्नी को ग्री लक्ष्मी का महान अधिकार स्वांपता आज से सदैव जीवन के निर्धारन में मैं इनके परामश को महत्प दूँगी अपने पती के परीजनों को एक ही तन के विभन्न भाग मानकर उन सब के साथ सम्मान पूर्व प्यवहार करूँ नारद, गरू, शेशना, मेरे और श्री विष्णु के परिवार के अभिन्ना अंगे यह सब विए सारे सच्चे भक्त ही तो हैं मेरा परीवार क्या लगता है आप सब कि विष्णु वहां विवा में ब्रेस्थ हैं तो उनको ग्यात नहीं है कि आप यहां क्या करने का प्रेत्म कर रहे हैं किन्तु वो आपको बिल्कुल भी रोप नहीं रहें, कुछ भी नहीं कर रहें इसके लिए, क्यों? एक कारण, सिर्फ एक छोटा सा कारण चाहिए उन्हें, ताकि वो इस हंदी तोड सकें, और आप असुरों को इस मन्थन की प्रक्रिया से दूर कर सकें ताकि सारा का सारा अम्रित देवताओं को प्राद भोज़ें यह मादेह, हमसे बहुत बड़ी भूल हो गए शमा करें, गुरुदे, हम तो कलपना भी नहीं कर पाए कि हमारे विरुद इतना बड़ा शर्यंत रचा गिना गुरुदे, अब आप हे हमें बताईए कि हम क्या करें कुछ नहीं अब आप कुछ नहीं कर सकरें इसलिए जो संकल्प किया है उसे पूर्ण करना होगी विष्णू और लक्ष्मी का विवा समाप्त होने तक की प्रतिक्षा कीजी और उसके बाद कुन है मन्थन के कारिये में जुड़ जाईए परिस समुद्र मन्थन के साथ साथ एक विचार मन्थन भी अपने मस्तिक्ष में हर्शन करते रहेगी यसरों को अमरित पहले कैसे प्राप्त हो रूख, स्वास्त, सुभावगत, गुनिय, दोश और अज्ञान से उत्पन होने वाले विकारों को मैं कभी अपने चित में स्थान नहीं दूँगा उनके कारण असंतोष व्यक्त नहीं करूँगा पत्नी द्वारा यदि कभी कोई भूल हो जागा तो उसने पूर्वक उसे सुथारते या सहते हुए मैं पत्नी के प्रती आत्मियता बनाए रखूँगा सदैव परिक्षम पूर्वक घर के सारे कार्य करूँगी मैं पत्नी के प्रगती और घर के विकास के लिए समुच्चित योगदान करूँगा मैं पत्नी का मित्र बनकर रहूँगा और सदैव अपार्स ने देता रहूँगा इस वचन का पालन में पूरी निष्ठा और सत्य के आधारपट करूँगा मैं पतिवरत धर्ग का पूर्ण रूप से पालन करूँगा कपट और दुरावन ही करूँगा पती की आदेशों का अविलम पालन करनी का अभ्ध्यास करूँगी जिस तरह से पत्नी के लिए पतिवरत की मर्यादा का निधान ही मैं स्वयम उसी द्रिर्टा से पतिवरत का पालन करूँगा चिंतन और आचरन दोनों में पर नारी के साथ वासनात्मक संबंत का विचार भी कभी नहीं आने दूँगा मैं सेवा, स्वच्छता और प्रियव अचन का सदैव पालन करूँगी इर्श्य और पुड़न से दूर रहो भी और सदैव प्रसन्नता बाटने का प्रयास करूँगी पत्नी की प्रगत, सुख और सुरक्षा की विवस्ता मैं अपनी पूरी शक्ती के साथ करूँगी किसी के सामने भी पत्नी को लांचित या तिरस्प्रित कभी नहीं करूँगा पत्नी होने के नागत, मेरे पती मेरे लिए देवता स्वरूप यही मान कर, और सारे मत्विदों को भूल कर, मैं सदैव आपकी सेवा करूँगी कभी आपका अपमान नहीं कर दो अब आप दोनों, शिला रोहन के लिए खड़े भूजाए नालाया, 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 लिऍलाद की नालाया हम दोनों ये प्रतिक्या लेते किश्चिला की तरस धिर रहेकर, घब अपनी प्रतिक्याों का पालन करें हम दोनों ये प्रतिग्या लेले कि शिला की तरास दिल एक हम सबैद अप्नी प्रतिग्यां का पालंग करें अब वर्वद हो अगनी के समक्ष फेरे लेंगे क्योंकि अगनी सूरे देव का प्रतिग्या है गरुब और सूरे देव से अधिक संसार में घटित हर कर्म का साक्षी और कौन हो सकता है सब कुछ देखते हैं सूरे देव इसलिए उनको अर्थाक उनकी प्रतेक अगनी को ही साक्षी मानकर विभा किया जाता है गरुड अद्भूल ये जानने के बाद तो मैं सुर्ण को और अधिक सोबा के शालिय अनुपर कर रहा हूँ क्योंकि अगनी देव और सुर्य देव मेरे बड़े भाई चाहि कैसी भी परिस्ते थी क्यों न हो मैं आपसे कभी दूर नहीं जाओंगी प्रभू आपके सम्मान की रक्षा के लिए कुछ भी करूँगा में जिसकी कोई कल्पना भी नहीं कर सकता वो भी घटित होने पर विवश कर दूँगा पर आपके सम्मान पर कभी कोई आच नहीं आने आप सम्मूर्ण स्रिष्टी सबसे अधिक महत को पूर्ण मेरे लिए अब एक ही वस्तु है प्रभू आपकी प्रसन्यता अरूम गरूर देखो इस अंसार में पुरुष से अधिक महत्व नारी को दिया जाता है इसलिए पहले चार फेरों में नारी का स्थान आगे होता है करताओं का ध्यान रखोंगा आपका अश्क उल्लास अपने प्रसनता से भी अधिक महत्पूल होगा मेरे में संतुलन बनाए रखनी के लिए अंतिम के तीन हेरों में पुरुष को आगे बुलाया जाता है वैसे तो मैं आपके ओपर कोई संकट आने ही नहीं दूगा पर यदि के विधान वश्क आ भी गया तो आप तक पहुंचने से पहले उसे मेरा सामना करना होगा जो आपका अहित करेगा उसके सामने चट्टान बनकर खड़ा हो जाओंगा अब सब्त पदी की रीद की जाएगी सब्त पदी का अर्थ होता है वर और वधू का एक साथ साथ पग चलना ये साथ पग विभा की लंबी यात्रा पर ठीक से चलपाने के लिए अनिवारे होते हैं गरूब प्रथम पग अन्यकी व्रिधी के लिए होता है अन्यका उतपादन अन्यकी रक्षा और अन्यका सदूपयोग जो कर सकता है वही सफल ग्रहस्त हो सकता है अधिक पका लेना, जूटन छोड़ना और स्वच्छता का ध्यान न रखना इन सभी बातों से स्वास्त की हानी होती है इसलिए आहार की सात्विक्ता का उचित ध्यान रखना दामपत्य जीवन का मुख्य उत्तर दाइत्व है दूसरा पग, शारिरिक और मानसिक बल की वृद्धी के लिए होता है व्यायाम, परिश्रम, उचित और नियमित आहार विहार से तन का बल स्थिर रहता है अधियन और विचार विमर्ष से मनोबल बढ़ता है जिन प्रयत्म से दोनों बल बढ़े, पती और पत्नी, समर्थ, स्वस्थ और सशक्त बने उनका उपाई सोचते रहना चाहिए तीसरा पग, धन की वृद्धी के लिए होता है जैसे मुद्रा अर्जित करना आवशक है वैसे ही व्याई की मर्यादाओं का ध्यान रखना तामपत्ते जीवन का प्रमुख करता व्य है चौथा पग होता है सुख की वृद्धी के लिए पती पत्नी प्रसंद चित रहे मुस्कुराने का भ्यास करे हस्ते हस्ताते जीवन व्यतीत करे पांचवा पग परिवार पालन की नीटी सिखाने के लिए होता है छोटे बड़े सभी के साथ उचित व्यवहार किया जाए आश्रित पशों, सेवकों और दासों को भी अपने परिवार का अंग माना जाए उन सभी आश्रितों की उचित देखभाल, सुरक्षा, उन्नती और सुक्षानती के उपाए अपनी पूरी शम्ता के साथ किये जाए यही इस पांचवे पग की शिक्षा है संतानों को जन्म देना स्वभाविक है इसलिए दामपत्य जीवन में उसका भी स्थान है परन्तु इन कर्तव्यों का निर्वहन करते हुए भी मर्यादाओं का पूरी कठोर्ता और सतर्कता से पालन किया जाना चाहिए यही इस छठे पग का संदेश है और यह सांत्वा पग मित्रता को स्थीर रखने और बढ़ाने के लिए होता है पती-पत्नी दोनों ही यह ध्यान रखे कि उनकी और से कोई तुटी तो नहीं हो रही साथ ही अगर कोई भूल कर भी रहा हो तो उसका उत्तर कठोरता से नहीं बलकि सचता और सरदयता के साथ दिया जाना चाहिए दुष्टों के साथ दुष्टकता की मीती सांसारिक व्यक्तियों के साथ एक सिमा तक अपना इजा सकती है भरंतु अपने साथी का रिदय जीतने के लिए उदारता, सेवा, सोजन्यता और क्षमा जेसे शस्त्र ही उप्योग में लाने जाने जहिए तब पदी में साथ बग बढ़ाते हुए साथ सूत्रों को आत्मसाथ करना होता है इन आदर्शों से धांतों को यदि पती पत्नी अपना ले और इस मार्क पे चलने के लिए बग से बग मिलाकर अग्रसर होने की ठांग ले तो दामपत्ते जीवन की सफलता में संधे की संभावना ही नहीं बच्थी सप्त पदी होने के बाद ही अरधांगनी को वामांगी का अधिकार प्राप्त होता है प्राप्त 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 अब देवी लक्ष्मी की मांग में सिंदूर डालने की विधी आरंब हो ही तुम्ता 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 तुम कर दो हैं जानते हो सिंदूर मांग में क्यूं भरते हैं क्यूंकि ब्रह्म जोतिर मैं है और उसकी जोती का रंग लाल है और ये शुब इसलिए होता है क्यूंकि नारी की मां ब्रह्म रंदर के ठीक उपर होती है स्त्रियों का ये स्थान बहुत कोमल होता है इसलिए यहां सिंदूर भरने से स्त्री के तल में विद्युत तरंगे नियंत्रित रहती है सिंदूर दान की इस अंति मिरीती के साथ अब विवाह संपन्न हुआ कि अब विवाह संपन्न है इस विवाह और इस त्रिश्य को देखकर मेरा जीवन धन्य हो गया कद्रू तुम्हारा मुख क्या हुआ तुम इतना आश्यर चकीतों कर क्या देख रही हो क्या हुआ है मेरे मुख को कद्रू तुम्हारे चेह किताब क्या हुआ है बोलो कद्रू वो वो लुपत हो गया है धन्यवाद प्रभुष्णी धन्यवाद माता लक्ष्मी आपको कोटी-कोटी धन्यवाद जग के पालक है नारायड लक्ष्मी नारायड जग के पालक है लगता है आप समझी नहीं असुर माता यह महिमा प्रभु विष्णु और मा लक्ष्मी की है आज विवा इनका हुआ है पर जो आतीती पूरे मन से सम्मिलित हुए हैं अब उन सब का कल्यान होगा नारायड नारायड सत्य कहा मुनिवर केवल आज ही नहीं आज से आनंत काल तक जो भी पूरे मन से और सची श्रद्धा से लक्ष्मी नारायड का ध्यान करेगा उसके जीवन में सुक, सम्रिध्धी और शान्ती का वास होगा उसके सारे मनुरत सफल होंगे सभी च्छाएं पूरी होंगी मेरी तो बस इखीक शाय है मेरी संतानों को अमित बिल जाये और वो सर्व शक्तिमान बन जाये माया का खेल भी कितना अनोखा है कितनी शीख्र खेल देती अभी कुश्चन पहले तक कद्रू के मन में केवल भकती थी किन्तु इच्छाओं ने फिरसे से अब जकड लिया परप्रभू जब तक ही अपने दोशों से मुक्त नहीं होती विंता और गरूर अपने दासित्र से मुक्त कब होंगा शीख्र होगा अब वो मेरा दाइत है रो क्यू रहे तु रो क्यू रहे तु रो क्यू रहे तु मुझे दासि के इन वस्त्रों में देखकर ये तो हुना इधाना गरूर अन्तु क्यो माँ जब प्रभू विश्णू और मातारक्ष्मी के अशिरवात से बड़ी माँ के मुक्षे दब्बे अट सकते हैं पिर अमें दासितों से मुक्त क्यों नहीं कर किसी और को क्या मिला है और हमें क्या नहीं मिला ये सोचना व्यर्थ है मैं अपने जीवन में ये भूल एक बार कर चुकी हूँ जब मैंने अपने सवभागे से प्रसन्न होने के स्थान पर अपना ध्यान कदरुदिदी के सुख पर केंद्रित कर दिया था जिससे मेरे मन में इर्शा के महापापने जन्द ले लिया था गरुड मैं नहीं चाहती तो भूल कर भी वही भूल फिर से दोरा दे आप सही कह दिया तु चिंता मत कर गरुड मुझे पूरा विश्वास है जिस तरह भगवान दतात्रे की कृपा की वर्शा मा पर हुई है उसे तरह प्रभू विश्णु और मा लख्श्मी की कृपा भी आप पर होगी मा उनके कृपा का आशिरवात तो मुझे पहले ही मिल चुका है अरू इतने अच्छे इतने संसकारी दो दो पुत्र जो दिये हैं उन्होंने मुझे अपने पुत्रों के अच्छे कर्म और सेवा का फली तो है जसके कारण में इस पवित्र समारों में सम्मिलित हो पाई है यहां इतना सम्मान इतना अपना पन मिला है मुझे यह सब केवल इस जन्म में ही नहीं आने वाले हर जन्म में मुझे सुख दिनी के लिए पर्यापत हो अब और मुझे कुछ नहीं चाहिए जब आपके सुख का दायत हो स्वयम प्रभ्य विष्ण के लिए तो अब कोई संकट, कोई पीड़ा आपको छो नहीं पाएगी प्रभुक, विदाई के इस भावुक्षन में हम दोनों की ओर से छोटा सो पहार स्विकार कीजिए इसकी कोई आफशक्ता नहीं है पिताचा यह मणी उस समान का प्रतीक है जो आप सबने मुझे दिया है आज मैं अपनी पुत्री के साथ साथ इस मणी को भी आपको सौप रहा हूँ आपकी पुत्री मेरे हृदे में वास करती इसलिए आज से इस मणी को मैं अपने हिदे के निकट धारन करूँगा ताकि देवी लक्ष्मी को अपने माता पिता की निकटा का अभा सदयाव होता रहे सारे संसार की श्री को हम दोनों भला देखी क्या सकते हैं हिर्मी पुत्री इसी हमारी प्रेम की भेट समझ कर स्विकार कीजिए बड़ी विच्चित्र बात है ना सारा संसार जिस लक्ष्मी देवी को पाने की जेश्टा करता है आज मैंने उनका गन्यादान किया पर मैं जब देखता हूँ कि मैंने अपनी पुत्री का हाथ किन हाथों में दिया है तो ऐसा लगता जैसे इससे बढ़कर उनकारिया कुछ हो ही नहीं सकता अपनी पुत्री का घर से जाना किसी को अच्छा नहीं लगता पर मैं लक्ष्मी भी हूँ और जाते जाते में इस घर को कुछ देना चाहते हूँ ये खिल प्रसन्नता का प्रतीक है जो मुझे इस घर ने दिया है पत्मी होने के नाती मुझे आगे बढ़ना है किन्तु पुत्री होने के नाती मैं यहाँ प्रसन्नता बिखेर के जाना चाहते हूँ जिसका पुत्र सुवैम स्वरगादी पती हो उसे किसी के सामने छोली पहलाने की क्या वर्षब है जय जय है मधु सुदन कमी निधन लक्ष्मी रुपेड़ा पालायमा श्रो अश्ट लक्ष्मी नमस्तू भ्यम वर्द कामरो पिड़े विष्ण वक्षह स्थालारूढे भक्त मोक्ष प्रदायिने जगत मात्रे चा मोहिन्य मंगालं शुभ मंगालं बस ही ताना इससे क्या होगा? अच्छा हो ये वर्द की प्रदा के साथ ये विवावी संपन हुआ और अब शुरू होगा मंधन रुक जाएए मामी श्री आप इस रत पर नहीं जड़ सकती है गनेश जी अब क्या करना चाहते हैं? कहीं कोई भूल चूट ना हुगईगी अब और बीट ना आ जाए क्या हुआ गनेश? तुम्हारा और तुम्हारे मुशिकों का पेट नहीं भरा क्या? पेट तो भर गया भराता किन्तु मन नहीं भरा मुझे नेग दिये बिना आप रत पर नहीं चर सकती है स्वामी अभी तो आपने वर्चन दिया कि सारी परिस्तिति में आप मेरे साथ रहेंगे और अभी आपने मुझे अकेला छोड़ दिया मैं आपके साथ ही हुँ देदे और सदैव आपके साथ रहूंगा किन्तु छोटे भांजने आपसे नेग मांगा है ये उसका अधिकार है ये तो आपको वश्य देना होगा गणेश आप बुद्धी के देवता है और मैं धन वैभव की देवी और जब बुद्धी ही ना हो तो धन कैसे प्राप्त कर सकते हैं आज मैं आपको आश्रवात देते हूँ कि हम दोनों की पूजा अपसे साथ में होगी जो हम दोनों का स्मरण साथ में करेगा वो ग्यान और सफलता दोनों पाएगा सदैव सुखी रहेगा आपने बहुत अनुपम उपहार दिया है मामी श्री इससे उत्तम नेक कोई और हो ही नहीं सकता है रेकर देढ़ी है एदी नारायल लक्स्मी नारायलू विन्ता, तुम वहां क्यों खड़ी हो, तुम्हें हमारे साथ वैकुंट चलना है मैं वैकुंट प्रभू विष्णो के धाव क्या हुआ, चौप क्यों गई? विवा हुआ है, पर वैकुंट में भी तुरीतिया होंगी न? जिस प्रकार इतने अच्छे से तुमने मेरी यहां सहायता की, वहां वैकुंट में भी तो करोगी न? सदेर विंता को मुच्छी अधिक महत्वा निलता है मा, मैं कैसे? नहीं, नहीं, मा, मैं नहीं हां सकती वहां विंता, मैं स्वयम तुम्हें मेरी साथ वैकुंट चलने के लिए कह रही है और तुम मना कर रही है मेरे कहने का आठ ये नहीं है, माप पर मैं कैसे? देवी विंता, वैकुंट की स्वामीनी ने स्वयम आप से साथ चलने का आग्रे किया आप इनका आदेश टाल नहीं सकते प्रभू, स्वागत की तैयारिया करने के लिए हमें आप से पहले पहुचना होगा आग्या दीजी चलिमल चलिमा चलिमा झाल चाल रुको गद्रू वाइकुन जाने का विशेश नुमत्तन सिर्फ विंता को मिला है तुने नहीं और मुझे नहीं लगता कि तुने जाना जाहिए तुम स्वयम भी तो बिरानी मंतर के हाई थी ना और स्वयम तुमने भी देखा ना कि इन सबने मेरे साथ कैसा वेवार किया इन सबने मेरी मुपेग्षा की है और मैंने कैसे भी करके अपनी क्रोर पर ने अंत्रंक कर लिया क्या तुम करूअ की गद्रू विय ही अभुन में जाकर अगर तुम्हें विंता के लिए कच भी बुरा का या सोचा तो ना जाने परिनाम क्या होगा? यदि प्रभु विष्णु और देवी लक्ष्नु मुझ से रुष्ट हो गए तो अपने पुत्रों के लिए अम्रित बाने का मेरा स्वब नहीं रह जाएगा तुम ठीक कह रहे हो मुझे वैकॉंट नहीं जाना चाहिए तो जितना होना चाहती है विंता उड़ ले एक बार बस एक बार मेरे पुत्रों को अम्रित मिल गया तो फिर उन्हें तेरे गरुन से कोई समकरते ही होगा फिर तब तब अपने हर अप्मान का पतला रुष्टों से अध्भुत अविश्वस में कितना सुन्दर है ये लोग आज तक केवल इसके स्वप्ण देखे थी मैंने सदेव सोचती थी कि कैसा होगा वैकुंद अपनी कल्पना से इसके भेती चित्रों में रंग भरती थी पर ये स्थांग तो मेरी कल्पना से भी परहे है गरूर मैं साक्षाद वैकुंद की यात्रा कर रही हूँ ये सब तेरे कारण ही संभव हुआ है पुत्र मुझे तो विश्वास भी ओरा करूँ मैं पैकुट के द्वार के सामने हूँ इतना बड़ा सवभागित इतना सारा सुख ये अकल्पनिया है करूँ अकल्पनिया विन्ता आओ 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 अच्छा हुआ तुम तनिक पहले ही आ गई एक बार तुम भी देख लो ग्रेप्रवेश की कोई सामगरी छूड़ तो नहीं गई मैं हाँ मैं कैसे देखू अरे चलो भी ये देखो देखो न विन्ता कोई सामगरी छूड़ तो नहीं गई प्रेखो मा रभु बिश्ण और मा तलक्ष्मी आ गए मुझे सदा से ग्याद था कि समुद्र मंधन कराने से हमारा मिलन अवश्य हो और आज आपको अपने साथ देकुन लाते हुए मेरे सारे प्रयास सफल होने का अनुभव हो रहा है मुझे पूजा स्वीकार करें गणपती भीतर पधारें आपको तर्शन मेरा वदर पता जै देव जै देव जै देव आपको तर्शन मेरा वदर पता जजा देव हुआ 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 है सुम्नत वन्दित सुन्दरी माधवी जन्द्र सहोदरी है ममये मूनि गण वन्दित मोक्ष प्रदायनी मन्जुल भाशिनी वेदनुते पंकज्वासिनी तेवसु पूजित सद्गुन्वर्शिनी शांतियोते जै जै है मधु सुधन कमिनी आदि लक्ष्मी परिपालया मम मारुंदती मानुसुय जिस आत्मियता से आपने मेरा स्वागत किया उससे मैं अभीबूत हो गई है करूर विंता तुम दोनों अपनी करतव्य पूरी निष्टा के साथ निभाते हैं और वो बहुत प्रशन स्निय हैं और सबसे अधिक धन्यवाद मैं आपको कहना चाते हूं स्वाम आप ही के कार इस अध्भूत आनंद का अनुभव करने का अवसर मिला मुझे केवल आप ही नहीं दे संसार की हर स्त्रीक इसी सम्मान की अधिकारी क्योंकि पत्नी का धर निभाते समय वो जितने त्याग करती है उसकी कलपना भी नहीं की जा सकती मेरे सखाने बिल्कुल सत्य काहे देवी एक कन्या जिस घर में पली बड़ी होती है उस घर को, माता पिता को, भाई बहन सकी संबदियों को सभी को छोड़ कर वो एक अपरिचित व्यक्ती के साथ अपना पूरा जीवन बिताने के लिए तैयार हो जाती है केवल एक आश्वासन के साहर है वो आश्वासन जो उसके पिता ये कहते होए देते हैं कि ये वर तुमारे लिए पूरी तरह से उप्युक्त है पूरे विश्वास से कन्या अपने पिता के बचन को अपना जीवन मान लेती है सब कुछ त्याग कर वो एक नया जीवन लेती है ससुराल में पग रखते ही है पती के सभी संबंदी उसके अपने हो जाते है सत्य तो ये है देवि कि एक इस्त्री ही है जो अपने सिजन की शक्ती से कुल को आगे बढ़ा सकती है अपने पती को अपने माता-पिता के रिंड से अंशिक रूप से मुक्त कर सकती है इस्त्रीया बिना कुछ मांगे पुर्षों पर अपना सब कुछ नेचावर कर देती है इसलिए उनका सम्मान जितना किया जाए उतना ही कम है आपका कथन सत्य है महादेव और भावुग भी जिस प्रकार आप सभी ने मेरा ग्रह प्रवेश किया उससे ना केवल मुझे प्रसन्नता हो बलकि मेरे भीतर आत्म विश्वास का संचार भी किया कि वदू होने के नाते मैं अपने उत्तरदायत्व अच्छे से निभा सकती हूँ मायके से ससुराल जाते समय संसार की हर स्त्री को इसी आत्म विश्वास की आवश्वक्ता होती है इसलिए मैं ये संकल्प लेती हूँ स्वामि आज से जो भी परिवा अपने बहु का ग्रह प्रवेश इन सब संसकारों के साथ करेगा मैं स्वयम उस्त्री के भीतर स्थिर निवास करके उसे ग्रह लक्ष्मी बनाओं उसके शुब हातों से हल्दी के च्छा उस घर के कश्ट और रोगों को मुक्त करेंगे अक्षत बिखेरने से उस घर में संपन्नता और प्रसन्नता बिखरेगे और आलते से रंगे हुए उसके पच्छे उस घर को धर्म और सफलता का मार दिखाएंगे यदि तुम सब मानते हो कि हमारे प्रतियोगी केवल देवता हैं तो तुम सब भ्रम में होगे अमरित पर केवल देवताओं की नहीं नागों की भी द्रिष्टी है और नागी क्यों जो भी प्रणी एक निष्टित आयू लेकर इस अंसार में आता है और अपना समय पूरा होने के बाद बंच तत्वों में विलीन हो जाता है हर वो प्रणी इस समरित को पाना चाहेगा इसलिए हमारा पूरा ध्यान अपने लक्षे पर केंद्रित होना चाहिए ताकि अमरित प्रकट होते ही सबसे पहले हम उसे चीन सके पर यह कैसे होगा महराज क्योंकि गरुड की तीवर द्रिष्टी सदेव हमी परबनी रहती है आ महराज मंद्राचल से लेकर वासुकी तक सब सदेव के वल्तेवताओं का ही पक्षने दिये पर वैसे भी महराज अब व्रिष्टू के साथ साथ दीवी लक्ष्वी इस मंधन को देखेगी उन सब की गड़ी त्रिष्टी के सामने कैसे चुराएंगी हम अम्रित ना रायन, ना रायन आप जानती है माकमा एक दिन यही वैकुंड में खड़े होकर गरुड के मन में भी एच्छाई थी कि वो प्रफु विष्णु और मालश्मी के मिलन में सायक बने ठीक उसी तरहें आज आपके मन में जो भी विचाराया है वो भी अवश्यपुरा होगा मा वैसे सखी जब से आपने स्वयमवर में नारायन को चुना है तब से मेरे भीतर एक प्रश्न उमड रहा है कहा तो आप म्रिग्नैने मन मोहक लाल गालो वाली रूप मति देवी और कहा ये नारायन जो कभी तो सलोने दिखाई देते हैं और कभी सावला शामरंगधारन कर लेते हैं आप कमल पुष्प पर विराजती हैं और ये विशाल सर्प पर कि कैसा मेल है देवी महापारवती आप प्रभू के बारे में ऐसा कैसे कह रहे हैं और क्यों ये भी एक रिटी होती है गरूर्ण नंदे और भाविया नववधु से उपहाज करती है ताकि उसे ससुराल में हिचकी चाहत ना हो और वो अपने मन की बात सब के सामने रख पाए श्याम रंग तो कस्तुरी का भी होता है सकी जिसे हम मस्तक में धारन करते हैं मेग भी तब वर्षा करता है जब उनका रंग श्याम हो और एक बात तो भूल गई सकी सबसे विशेश कमल का रंग भी श्याम है और गालों की लाली का क्या कहने लाल तो कववे की जीब भी होती है पर वो हमेशा बोलता है करकश द्वर्व इसलिए ये मेल अनमोल है बस ऐसे ही एक दूसरे का पक्ष लेते रहे है एक दूसरे का साथ देते रहे चलिए ये रीती भी पूरी हो गई अब प्रथम रसोई की रीती भी कर लेते हैं अभी लाई मा मैं भी चलती हूँ आपके साथ आपकी सहाइता करने विंता ये कैसे संभव है ये मेरी पहली रसोई की रीती है तुम भूजन कैसे पकाओगी कहीं तुम्हें ऐसा तो नहीं लग रहा कि मुझे भूजन पकाना आता ही नहीं लेने माम मेरे कहने का आर्थ यह नहीं था मैं तो बस आपके सहाइता करना चाहती हूँ विंता तुमने अंगिनत पार हम सब को भोग लगाये आज पहली बार मुझे ये अफसर मिला है कि मैं तुम्हें कुछ खिला सकूँ तुम ही बताओ मैं ये अफसर इसे द्यर्थ कैसे जानी दूँ मालक्षमी रसोल में कारे करके पकवान बनाये और मैं उन्हें ग्रहान करूँ जो कभी स्वप्न में भी नहीं देखा था जिसकी कल्पना भी नहीं की थी वो सत्य हो राय गरूर भगवान को भोग लगा कर जब मन को इतनी प्रसंदता मिलती है तो उनके हाथों से भोग खाकर तो ये जीवन त्रिप्त हो जाएगा पुत्र ये लीचे स्वामी अपनी पहली रसोई के रीती में मैंने माखानी की खीर बनाई आप सब खा क्यों नहीं रहे? जब भगवान को खिलाए बिना स्वयम नहीं खाता तो हम अपने भगतों को खिलाए बिना कैसे खा सकते? खाये दे अपने प्रिय के हाथों से बनी खीर खाने के लिए और कितने प्रतिक्षा करवाएंगे आप मुझे से? आप से बनाई यदि बड़ी मा यहां होती तो देखती कि मेरी मा किस सम्मान के योग्य है? संभव है तभी उन्हें आभास हो पाता कि वो मा के साथ अत्याशार करके कितना बड़ा पाप कर रही है वैसे तो इस संसार में जो भी धन है वो आपका ही है और आपसे ही है परन्तु यह रीती है पहली रसोई के बाद नेक की प्रक्रिया आवशक है इसलिए हमारे परिवार के ओर से यह भेट स्विकार कीजिए जन करल्यान का साक्षात स्वरूप है आप दोनों आप सदैब जन करल्यान करते रहें यही हमारा आशिरवाद है और हमारा उपहार भी प्रभू देवी लक्ष्मी यह मेरी और देवताओं की ओर से आपके लिए छोटी सी भेट मैं प्रभू विष्णु और माता लक्ष्मी को क्या भेट दो अब हमने प्रस्थाय की आधिया दीजिए हम दोनों तुदास है हम अपको क्या दे सकते है भनावन तुम दोनों ने हमें पहले ही उपहार दे दिया है अपनी भक्ती का उपहार यदि भक्त की भक्ती ना हो तो भगवान भी भगवान नहीं हो सकते अब आगया दीजे प्रभू ताकि महारानी के महल लोटने से पहले मैं वापस पहुत सकते देवी विंता आपकी कर्टब्य निष्टर सत्य ही अद्भूत प्रस्थान कीजी मेरे लिए क्या गया है प्रभू तुम्हारा संदे सही था गर असुरों ने मन्थन का प्रयास इसलिए किया था ताकि वे अमरित को अकेले ही पा सके किन्तु वे विफल हुए इसलिए उनकी इच्छा और भी तिव्र हो गई और वे अमरित को चुराने के लिए किसी भी सीमा तक जा सकते अब ये हमारा दाइद है गर्द हमें ये सुनिश्चित करना होगा कि अमरित और योग के हाथों में न जाए ऐसा ही होगा प्रभू अमरित उसे ही मिलेगा जिसे आप चाहें के मदलं मदला मदलं मदला सादर मदियारी वदिनम्मदान वदिनम्मदानी शिश्वी के गल्यार में ग्रवनों के सनाद में शीहरी में लंदिंगी आसे देवताओ, पूरा बल लगा दो असरो, प्रक्त पाए के करचोग दो, क्योंकि अप निकलेगा, अमरेख ये दुर्गंद कैसे है, ये कैसी दुर्गंद है, देवराज, ये कैसी दुर्गंद है, देवराज? ये झाल झाल तब प्रक्त पाए करती दो भीमन ये ये लड़े ये ये देवराज यह क्या पदार्थ है यह क्या लिला है प्रहूँ इस पर तो केवल हम मस्रू का यदिकार होगा अश्रो यह अबरित नहीं है वारूनी है जिसे लेने में हम देवताओं को कोई रुची नहीं है असुर उसे अनन्द से ले सकते हैं क्यों देवताओं? सत्य कहा देवराज देखे प्रभू देवताओं ने अपनी सूच बूच से इस समस्या को टाल दिया आपने सही कहा लक्षमी यह उनके सात्वे गुल है कि तुछ असुर अपने तामसिक अबगुल के कारण समस्या को स्वयम ही मंत्रन दे रहे हैं सारा पान तू अकिला कर जाएगा हम मुझ देखते रहेंगे अर शुरो अपस में खलेश करने का कोई लाब नहीं होगा सुना नहीं तुम सबने महराज बली का भी आदेश नहीं मान रहे है यह वस्तु क्या है प्रगु यह कौन सी वस्तु है जिसने असुरों को भी उन्मत कर दिया है यह वारुनी है गर्गुल मदीरह संसार के सबसे आकर्शक है सबसे नशीले द्रवों को अर्थात पेपदार्थों में से एक है व्यक्ति के मन की सभी दुविधाओं सारी इचक को दूर करता है संसार के सभी कष्टों और कठिनाईयों को पुला देता है जो भी इसका फान करता है उसे परम आनंद की अनुभूति कराता है ये द्रव रभू यदि ये द्रव में इतना आकर्शक है तो फिर देवतावने इसकी एक भी बूंद पाने में तनिक भी रुची क्यों नहीं ली ऐसा इसलिए शेश क्योंकि एक बार जुसने भक्ति के आनंद का आभास किया हो उसे परमानंद के लिए मदीरा जैसे इंद्रियों को शितिल करने वाले और विवेक का नाश करने वाले मादक पधार्दों की आवश्यक्ता नहीं होती संसार में ऐसा भी कुछ है जो असुरोप को अम्रित में बुला दें यह तो मैं सोच भी नहीं सकता था माँ मदीरा के अथिरित एक और ऐसी मादक वस्तु है जिसे देखते ही दानवों के साथ साथ देव भी अपना सुद्बुत हो जाते हैं जो देवताओं को भी अपने प्रभाव में ले ले वो वस्तु तो मदीरा से भी अधिक मादकोई माँ मदीरा से भी अधिक मदभरी ऐसी कौन सी वस्तु हो सकती है माँ प्रभू इस स्विशह में आप से अधिक कौन अक्छे से समझा पाएगा चुकि आने वाले समय में आप मुहिनी अपतार धारन करने वाले हैं वो वस्तु है स्त्री की आँखे शेश गरुः हर सफल पुरुष के पीछे किसी ना किसी स्त्री का योगदान अवश्य होता है स्त्री की शक्ती की कलपना भी नहीं की जा सकती यदि स्त्री चाहे तो पुरुष अपने उद्देशे पर ऐसे ध्यान केंद्रित कर सकता कि वो कभी भटकता ने और यदि स्त्री चाहे तो पलक छपकते ही पुरुष अपने लक्षे को पुबूल कर, उसकी मत भरी आँखों में खो सकता है तुम्हें अपना ध्यान केवल, मन्धन पर केंडित रख रहा है अम्रित ही तुम्हारा एक मात रुदेश होना चाहिए राहू यह मदीरा, यह मदीरा वो जाल है जो तुम्हें अपने लक्षे से बटाएगा जब अम्रित प्रकट होगा, तुम्हें दोनों केवल उसे देखोगे उसे सोचोगे, उसी कही विचार करोगे अपनी पाचों इंद्रिया केवल अम्रित पर केंद्रित करोगे यदि तुम इस योजना में ऐसा फल हुए तो हमारी योजना भी ऐसा फल हो जाएगी यदि हम अम्रित हार गए तो सब कुछ हार जाएगे अपनी मह्तव कांशा अपना सपन अपना सामराँ यह सब गड़ हम समज गए महाराच अब आप जो कहेंगे महराच बस वही होगा चलो अब नम्मद आपी अब नम्मद आपी झाल प्राइब झाल लगता है, इस पार रमृत निकलेगा संवरित पर बेरे पुत्रों का ही हक है और उसे पाने से बेरे पुत्रों को अब फिश्नों भी लही रोप पाएगा देवराज अम्रित के आने पर इस प्रकार का फ्रले संभाव नहीं महराज इसका तीच आस्तर नहीं है, क्या हो सकते हैं आखिर ये क्या वस्तु है, जिसके प्रकाश से सभी विचलित है हे प्रभू, मन्थन से निकली ये वस्तु पूरे संसार में प्रले ला रहे हैं इसे धारन करने वाले पक्ष कौन होगा, देता यासर हे प्रभू, अब इस समस्या का निभारन कैसे करें भाराज, इस इस नए संकत से कैसे हो जे, कोई सुझाओ ये तो चंद्रमा है, इनके वास्तविक तेज को ये संसार समाल नहीं पाएगा, ये तब शान्त होंगे, जब कोई महाशक्ती ने धारन करेगी जब जब इस संसार पर विकट समस्या का निर्मान हुआ, तब तब एक वही जिन्होंने हमारी रक्षा की इस अपाशक्ती को वही धारन कर सकते हैं, जिनका ना कोई आदी, ना अन्त, महादेव महादेव आईए, और हमारी प्रात्ना स्विकार कर अपनी शोभब ड़ाईए प्रिफश प्रिफश प्रिंदी एस हो अपने प्रिंदी एस धर बहु इस एदू झाल वही जिए, गधन है और हो दो अल्दार कमेने खिसा हून, ये झाल वही चरिफ़ग用 प्रिंदील एसी एसे आईए प्रिंद्दैक सर्ईग zachे बाल किता ही डहिए आपका स्वागत है परिजात रिक्ष्ष, प्रिप्पे अपने निधारे स्थान पर पस्थापित हो जाए गो शक्ती ये तो पंची जन्न शंक है यदि तेव और असूर उचित समझें तो मैं शंक प्रभू विश्णों को दोनों पक्षों की ओर से भेट देना चाहता हूं नारायन नारायन प्रभू इसे स्विकार कीजिये लक्षमी मा की मूरती कितने सुदर दिख रही है कर दो दो कर दो कि मिठाई इसे साधारण मिठाई समझने की भूल मत करना है ये प्रसाद है इसका एक एक कंड पवित्र है अपना सवभागे समझकर इसे ग्रहन करो करणे कि में एक क्रsen सरो भचकुछश्ठ आड़ अब शीख री अमरत लेगा करणे अब दूल्सलित G. तीवी तारा और रूमी ये अपसराओं का त्रेता यूग में बहुती महत्पून योगदान होगा रूप बती कन्याओं तुम्हारा नाम क्या है तारा रूमी बहुती सुन्दर तुम मैंसे एक चलोगी मेरे साथ और दूसरी मेरे साथ तुम दोनों ने सोच भी कैसे लिया कि मदुरा की तरह हम देवताफ इन दोनों पर अधिकार इतनी सरलता से छोड़ देंगे इन पर तो केवल हमारा ही अधिकार है ऐसे कैसे तुम्हारे साथ जाएगी मेरे साथ जाएगी वो दोनों पक्षों में से कोई भी इन स्त्रियों पर अधिकार नहीं जता सकता आप दोनों को अपनी इच्छानुसा अपना पक्ष चुनने का अधिकार है और जब तक आप ऐसा नहीं करते आप दोनों स्वर्ग में रहेंगे कर दोनों को प्रशाद ग्रहन करने में आने दोकर ऐसा दंदूंगा ऐसा दंदूंगा की मा मा अपका मुख तो इकदम साफ हो गया सारे धब्बे चले गए इचमतकार कैसे हुआ मा विवा कैसा था बड़ा आनंद आया हो गारा मा बताईए न आप चुप क्यों हैं विवाह तो समाप्त हो गया किन्तो मंतन मंतन अभी भी चल रहा है अब रित किसी भी समय प्रकट हो सकता और उसे उस से अधिक महातुपूर मेरे लिए कुछ भी लगी है हाँ मा पर आपने तो वासुकी भाईया के जाने से पहले ही सारी मांगे रख दी थी तो फिर क्यों आप चंते तोरी हैं क्योंकि मुझे किसी पर विश्वास नहीं है ना तो देवताओं पे नहीं उस रुपएं पे किन्तू राइन पर तो विश्वास है ना मा मा विचलित है और दासी मा कुछ अधिकी ब्रसन ना जाने क्यों मुझे लग रहा है कि इसका कारण भी वो गरुडी है बस एक बार अम्रित मिल जाए मुझे फिर सबसे पहले गरुड का अस्तित्वी मिठा दूँगा मैं बहुत समय हो गया अब तो अम्रित ही मिलना चाहिए इस मंत्र का समापन आप से ही क्रिपे अपने आगमन से हमें क्रितात करें अपने आप लुड़ा अपने अपने आप अपने अपने आप अपने आप अम्रित बाभू कि एप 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 क्या यह है यह धनवंत्री हैं गरू आरोग्य के देवता और ओश्टियों के ग्याता अनंद काल से लेकर अब तक अम्रित की रक्षा यही कर रहे हैं इसकार यह प्रभू की इस कलश में अम्रित है अर्टियों कि एप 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 एंवे हैं झाल झाल बहुत बहुत बढ़ाई हो एक दूसरे के खोशिच शत्रु होने के बाद भी आप सभी देवताओं और दानवों ने संधी की कठिन से कठिन तम चुनोतियों का सामना किया और अपने तन, मन तथा आत्मा तक का बल लगा कर शीर सागर के मन्थन जैसे महान कारे को संपन्न किया असंभव को संभव कर दिखाया है आप सबने जो अकल्पनी ये था उसे घटित होने पर विवश कर दिया है और अब आप सब संसार का अमरित प्राप्त करने के बहुत ही निकट पहुँच चुके हैं यही है संसार की सबसे दुरलब वस्त जो प्राकृति के अटल नियम मृत्य को भी सदा सदा के लिए टाल देती है रुकिये मैं जानता हूँ आप सब ने इसे पाने के लिए बहुत श्रम किया है पर ये अमरित केवल उसे ही मिल सकता है जिसके लिए विधाता ने निर्धारित किया है तो अब हम अवश ही परम पिता परमात्मा के निर्णे की प्रतीक्षा करेंगे देव देव धनमंत्री आपने इतने वर्षों तक इस अमरत को संभाल कर रखा इसकी रक्षा के और आज हम सब के लिए इसे यहां लेकर आएं मैं सभी असरों की ओर से आपके पाउँ छूकर आपको धन्यवाद देना चाहता हूँ यदि असर इस नियम को तोड़ने का प्रयतन करते हैं तो इसका दान उने भोगना हूँ असर के मस्तिशक में जरूर कुछ विकट चल रहा है झाल आपकाई तो फिपट रहाँ और यह जरूर से विकट चल रहा है यह जरूर जरूर रहाँ झाल झाल चर खाल झाल रहाँ झाल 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 यह झाल वा झाल अदुः अख अविट अवरे आठरे लूए विनाश काले विप्रित पुद्धी मन्थन की संधी तोड़ कर असुरों ने आत्म विनाश का आरम किया